नमस्कार दोस्तों मैं साक्षिर आप सभी लाइव हो चुके है वाइरल हरयाना के साथ आज एक खबर की बात करें तो खबर नहीं है बहुत ही दुख की जो है ये मैं आपको बात बता रही हूं कि आप एक महिला को जो है देख पा रहे हैं हमसे भी नहीं देखा जा रहा है इन के दोनों तरफ से जो है हाथ बांद रखे हैं आखिर क्यों इनके हाथ बांद रखे हैं और इस महिला की हालत आखिर ऐसी क्यों है देख पारे हैं कि महिला जो है बारी बारी जो बताया जा रहा है कि इनकी तव्यत बहुत जादा खराब है और बहुत जादा ये जो है बिमारी से जूज रही है भगवान ने कैसा इनके साथ कर दिया है क्योंकि ये पहले ही जो है बहुत लाचार है गरीब परिवार से हैं और कहीं न कहीं जो आप देख पारें कि किस तरीके से भगवान के द्वारा भी जो है इतनी लाचारी जो है इनको दे दी गई है महिला है ये दिखाओं कि ये छोटी सी बच्ची जो है इनकी ही है और देख पा रहे हैं कि गुडिया जिहां कहीं ना कहीं जब ये एकसेप्टेशन्स रखते हैं कि मेरी मा मुझे खाना खिलाएगी वो जो है इसको नसीब नहीं हो रहा है मा का प्यार नहीं हो रहा है लेकिन ये बेटी की तरह ही अपनी मा को प्यार करती है तभी ये जो है श्ट्रॉंग बनी पड़ी है मैं बता दो दस महीने पहले जो है इन महीला की हालत भी ठीक नहीं हो पाई है मैं बता दू कि देख पा रहे है कि पहले जो महीला की जो स्थीटी थी वो काफी अच्छी थी जो últimosफी बताया जा रहे हICि खाना पीना भी अच्छे से खाती थी लेकिन उसके बाद जो है किस तरीके से क्या इनके ऊपर कहर टूट और घर का अकेला ही कमाने वाले हैं ये सर और अब जो है ये ना कमा पा रहे हैं क्योंकि घर में बच्चों का भी ध्यान रखना है और इनका भी ध्यान रखना है मैं बता दो ये हाथ इसले बांदे हुए है क्योंकि ये महिला थोड़ा जो है अपने माइंड से अब नहीं काम पारी है ना किसी को पहचानती है ना ही किसी को जो है जान पाती है और ना ही ये क्या कर रही है वो कुछ समझ पाती है महिला की इतनी जादा हालत खराब हो चुकी और मैं दिखाओं गले में भी जो है इनके नली यहां पर लगी हुई है देख पारें आप गले में भी नली पती हमारे साथ मोजूद है उन से जानकारी लेंगे कैसी क्या कुछ जो है इनकी इस्ती ए सर कैसी क्या कुछ हुआ था था पेट में दर्द वा था था और उसके बाद हमने वर्ती कर आया जिए तो उन्होंने ठीक हो जाएगी एक दिन बढ़ती कर अगले दिन बोले वाही यह जाएगी रविंद्रा होस्पिटल में ले गए थे मृडल टाउन में उसके बाद पिराम इसको रह था ले गगए पीजाए में एक महीना यह रही रही सतरा दिन वेल्टी नेटर पर रही तीन महीने वाड में बढ़ती की तीन महीने के बाद हम इसको गड़ ले आएएगी अपिड़ी में लेके जाते हो दवाही देते हैं उन्होंने बोला दिमाग में सूजन है और उसके बाद ही किया है दसों महीना चल रह इसको ले जाते है उसके बाद यहाएगी तेवी लाल पार के पास भी दिखाया था नरेंदर एलाहज जी गया एक महीना वो भी बोले बह पाप पैसे नहीं मैं कमाने वाला हूं मैं आप लोगों से विंती करता हूं प्लीस मेरी मदद करें पेट में दर्द हुआ था तो बताया किसी ने पेट में क्या प्रोब्लम होई थी एक दम से पेट में दर्द हुआ था उसके बाद डॉक्टर इंजेक्शन लगा रहा था बस अगलगोष चड़ा रहा था चोविस गंटे तक ना खाने पीने को दिया था बस उसके वाले बाद में किनको तो बुखार दीमाग में घुजगया दीमाग वाले डोक्टर के पास लेके जाओ अच्छा कितने पैसे लगा चुके साथ लाक रुपे लगा चुका अभी त पचास लगा अजार रुपे छीटर आजा रुपे अच्छा करके लोगों से मांग मांग के गुज़ा कर रहे है अब कितने महीने हो चुके हैं सर्थ 10 हो महीना चल रहा है एक जनवरी को वरती वी थे हो ऑस्पिटल में आफ दसो महीना चल रहा है है कि अपना संजे चोग पर जाता हूं कोई गारी गुड़ी मिल जाती उसे उतार के आ जाता हूं को इनको चार चार गंटे में फीड देनी पड़ती इनली में को इसलिए बस नोकरी मिनी कर पाता क्योंकि लेटिन विष्टर पर करती है कोई और खड़ने वाला है और मेरा बेट और ये च्छे साल की गुड़ी है बस हम तीनी है दो क्या कि आफ एक जो है तरीके से दस महिने से अपनी पतनी की सेवा कर रहे हैं क्योंकि बहुत मुश्किल हो जाता है बच्ची है चोटी सी यह भी जो है इसके साथ खेलती है ताकि उनका जो है मन लगा रहे क्योंकि यह नहीं अपने पती को पहचान पाती है नहीं अपने बच्चों को पहचान पाती है और आप जो है इनकी कंडीशन तो देखी पा रहे होंगे कि यह जादा तर जो है अपना हा यह पहले शुरुवाद से बांगते हैं यह थोड़े टाइम से बांगने लगे नहीं है रोग तक से होस्पिटल में आने के बाद बादने लगे महां पे तो डोक्टर वगरा इंजक्शन देते थे वह इसलिए निकाल पाती थी महा पड़ी रहती थी लगिन घर पे तो टैबल अवारी शादी को हो चुके हैं उनटीस साल उन्नी सो चुराद में में ठारा मैं को साधी थी तब से यह थी थी या फिर अभी इनकी हाला तो ऐसे हुआ मतलब नहीं पहले तो बहुत अंधरूस्ती बहुत मोटी ताजी थी अभी एग जनवरी से ऐसे हुआ है ऐसे हुआ है एक दम से ही कोई बिमारी लग गई इनको पेट में दर्द बताया था दोक्टर होने की पेट में दर्द हो रहा है फिर इसको 24 गंटे तक उनोंने इलाज के उसके बाद वो बोले वाई इसको दिमाग में दोक्टर के पाले जब फिर मा रविंदरा ऑस्पिटल में ले गए उन्होंने एक दिन भरती की अगले दिन बोले भाई यह निवेश्टी फिर रहो तक फिजियाई में ले गए थे मापे इसका हिलाज चला काई महिने तक तो आप जो है महिला की जो है स्थीती देख पा रहे हैं और अगर इनके घर की स्थीती दिखाऊं तो आपको बाहर का है जूँदे दिखाऊंगी लेकिन देख पारें किस तरीके से इनके घर की स्तीती भी ठीक नए थीक नहीं पर जो है और बाहर की अगर मैं तस्वीरे दिखांगी टो आप कि किस तरीके से सक्टर 6 के पास सिस्टम मुझूद हैं और देख पारें किस तरीके से जो है इनका पूरा घर बना हुआ है और में एक छीज और दिखाना चाहूंगी जिस कहते हैं कि घर में ग्रहनी होते है로 Gothic यहहीं है जो यहीं खाना भी जो है बनाने ही हईो रहे हैं कि बच्चों को भी पालना है अपनी बीवी का भी ध्यान रखना .... अपना भी धोड़ों देखना वर नोकरी बिल्कुल भी, नहीं कर से नहीं पось लगा है हैं क्योंकि घर में छोटी सी जो है ये गुडिया है मम्मी से खेलती हो आप मम्मी को याद आती है मम्मी पहले खाना किलाती थी क्या कहना चाहोगे बस मेरी बीमार है हमारे मदद कर दो तो देख पारे हैं गुडिया जो है वो यही कहई रही है कि मेरी जो मां हैं वो बहुत जदा बिमार है और उनकी जो है मदद कर लो जाहां देक पा रहे हैं ने पीटा जी Definite अगर यहां की कंडिशन दिखाऊं देख पा रहे हैं घर की वी कंडिशन बिलकुल जादा ठीक नहीं ह nasal महिला की हालत हो चुकी है और महिला जो है बिलकुल ना किसी को पहचान पा रही है और नहीं किसी से भी बाच्चित वगारे कर पा रहाए रहा है जो जो इनका बेटा है वही ये चेंज करता है और देख पारे हैं बतलब बहुत जादा ही जो है कस्चो से ये पूरा परिवार घीरा हुआ है तो देख पारे हैं कि ये जो है जो इनके पती है वो भी बहुत जादा लाचार है गुडिया भी लाचार है छोटी सी बच्ची है और खाना पीना भी खुद ही जो है ये सर बनाते हैं क्योंकि जो महिला की हालत है वो बहुत जादा खराब है अपने माइंड सेट में वो नहीं 200-300 रुपे की जो है दिहारी मज़़ूरी करता है बहुत बड़ी बात है और कहीं न कहीं से अभी भी जो इनका गुजारा हो रहा है मैं आपको बता दू कि कहीं किसी से मांग लिया कभी किसी ने हेल्प कर दी कभी किसी समाथ से भी ने कर दी मैं आपसे हाथ जोड़ कर यही प प्रवार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार आता है तो कहीं न कहीं लोग जो हैं बिच्छड जरूर जाते हैं और ऐसा ही कुछ इनके साथ हुआ है मैं आपसे यही बार बार हाद जोड़कर यही अपील करूंगी खबर को जादस जादा शेयर जरूर करें